सज्जनता, सरलता और विद्वता की प्रतिमूर्ति माननीय नमस्कार आदरणीय। हर किसी के जीवन में एक ऐसा काम होता है जिसके लिए उसे एकाग्रता की बहुत ज़रूरत होती है। किसी भी काम की सफलता या असफलता काम करने के माहौल पर निर्भर करती है। मन की एकाग्रता बहुत मायने रखती है। हमारे आसपास हर तरफ बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे ध्यान भटकाने का काम करती हैं। तो ऐसे में हमारा ध्यान केंद्रित कैसे हो, इस बाधा से कैसे बाहर हो, इन बाधाओं से न हमारा काम बिगड़ता है बल्कि हमारे मन में जो शांति होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। हर किसी के जीवन में ऐसा काम होता है कि उसे एकाग्र मन, एकाग्रता और पूरे फोकस के साथ जब वो उस काम को करता है तभी वो सफल हो जाता है। अगर आपके मन में भी ऐसा होता है, ऐसा फोकस नहीं कर पा रहे हैं, तो कुछ चीज़ों के विषय में आज बात करेंगे कि एकाग्रता को बढ़ाने के क्या उपाय हो सकते हैं। जैसे आपको एक माहौल, सही माहौल चुनना होगा। काम करने के लिए एक अनुकूल माहौल का होना बहुत ज़रूरी होता है। ये काफ़ी हद तक निर्भर होता है कि आप सफल होंगे कि नहीं, आप किस माहौल में काम कर रहे हैं। तो माहौल का चुनाव करें जो पॉजिटिव हो, शांत हो, जहाँ पर आप फोकस कर सकें। दूसरी बात, प्लानिंग करें। किसी भी चीज़ की प्लानिंग करके चलना हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। प्लानिंग करके नहीं चलेंगे, चीज़ें अस्त व्यस्त रहेंगी, आखिर मौके पर हमारा ध्यान भटक जाएगा और उससे काम बिगड़ जाएगा। तीसरी चीज़, एक्सरसाइज करें। एकाग्र मन के लिए शरीर का स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है। माइंड और शरीर का तालमेल बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आप मेडिटेशन कीजिए, योग करिए, मन और दिमाग की शांति के लिए योग करना प्रारंभ करिए, ध्यान मुद्रा में अपने को बैठाइए। जो मन और मस्तिष्क का जो मेल मिलाप है उसको कंट्रोल करेगा आपका। और अच्छी नींद लें। कभी भी नींद पूरी नहीं होने से हमारा पूरा दिन खराब हो जाता है, हमारा मन भारी भारी लगता है, किसी काम में मन नहीं लगता है, आलस्य आता है, तो थकान जैसी समस्याएं होती हैं, तो आपका मन एकाग्र नहीं होगा। और लास्ट बात कि आप अनुशासित रहें। अनुशासन हर एक समस्या का उपाय है। अनुशासन में रहेंगे तो एकाग्रता बढ़ेगी। आपका हर चीज़ का समय फिक्स होना चाहिए, आप उसी तय समय पर अपने काम को निपटाते रहें। इस तरह से आपकी जिम्मेदारी की क्षमता भी बढ़ेगी और एकाग्रता भी बढ़ेगी। आशा करता हूँ कि ये चीज़ें आप अपनाएंगे तो आपको ज़रूर लाभ मिलेगा। सही माहौल का चुनाव, प्लानिंग करें, व्यायाम करें, योग करें, अच्छी नींद लें और अनुशासित रहें। ये जीवन अनमोल है। महत्वपूर्ण बात, ये जीवन सिर्फ एक है। Thank you.